हाती का एक छोटा सा बच्चा नदी में गिर जाता है और किनारे पर बहुत जादा फिसलन की वज़े से वो उपर नहीं चलपाता है मदर एलिफेंट रास्ता बनाने की कोशिश करती है लेकिन उससे काम नहीं बनता है और वो एक बड़ा रिस्क लेकर अपनी और अपने बच्चे की जान को जोखिम में डाल कर दूसरे किनारे तक जाने का डिसीजन लेती है क्योंकि जंगल के इस तालाब में बहुत सारे भूके मगरमच खात लगाये छुपे हुए हैं बेबी अलिफेंट के लिए गहरे पानी में ये पहली बार है क्योंकि ना तो उसे तैरना आता है और ना ही वो ठीक से सांस ले पा रहा है भूके मगरमच मौके की तलाश में हैं लेकिन उसे मा के साथ खत्रा नहीं है और फाइनली दोनों किनारे तक पहुँच जाते हैं बेबी अलिफेंट हस से जादा ठक चुका है पानी में चल कर लेकिन उसे जुंड के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा